नमस्कार, आप देख रहे हैं Yugcharan, मैं हूं आपके साथ खुशबू सिंह। चलिए एक नजर डाल लेते हैं राजस्थान से जुड़ी कुछ बड़ी खबरों पर। अयोध्या में 22 जनवरी को हो रही रामलला की प्राण प्रतिष्ठा के दौरान घर घर होने वाले दीपोत्सव के साथ साथ लोग आतिशबाजी भी करेंगे।
इस संबंध में एडिशनल कमिश्नर कुंवर राष्ट्रदीप ने आदेश जारी कर 13 जनवरी तक पटाखा व्यापारियों से आवेदन मांगे हैं। ये लाइसेंस 18 से 23 जनवरी तक पटाखा बेचने के लिए मान्य होंगे। आवेदक को आवेदन पत्र के साथ प्रस्तावित स्थल का ब्लूप्रिंट मैप की चार प्रतियां, जिसमें आसपास और व्यवसायिक स्थल की स्थिति स्पष्ट रूप से अंकित हो, साथ ही दो पासपोर्ट साइज फोटो, दुकान की स्पष्ट रंगीन फोटो और जगह के स्वामित्व संबंधित दस्तावेजों की प्रमाणित छाया प्रति संलग्न की जाए। यह आवेदन कार्य दिवस के दौरान कमिश्नरेट की लाइसेंसिंग शाखा में जमा कराना होगा। प्रस्तावित स्थल पर किसी का घर ना हो। जांच के बाद अस्थायी आतिशबाजी लाइसेंस जारी किए जाएंगे। राम मंदिर के प्राण प्रतिष्ठा के दिन ग्रेटर नगर निगम कार्यालय में अवकाश रहेगा, ताकि सभी कर्मचारी व अधिकारी अपने अपने स्थान पर रामलला की प्राण प्रतिष्ठा महोत्सव यानी दूसरी दीपावली मना सके।
राजधानी जयपुर में पुलिस ने बड़ी कार्यवाही करते हुए अंतर्राष्ट्रीय साइबर के चार ठगों को गिरफ्तार किया है। पुलिस की पूछताछ में आरोपियों ने ठगी की वारदात करना कबूल भी कर लिया है।
आरोपियों की बात सुनकर पुलिस भी हैरान रह गई। बदमाशों ने कई चौंकाने वाले खुलासे किए। पुलिस की पूछताछ में सामने आया कि सभी बदमाश बारहवीं फेल है, लेकिन ये अपने दिमाग से करोड़ों रुपए की साइबर ठगी कर चुके हैं। बदमाशों ने कई राज्य बिहार, तेलंगाना, जामताड़ा के साइबर ठगों से संपर्क कर हैकिंग के गुर सीखे। उसके बाद साइबर ठगी करना शुरू कर दिया। इन बदमाशों ने यूट्यूब में वीडियो देखकर ठगी हैकिंग के तरीके सीखे। ये इतने शातिर है कि अलग अलग ऐप के माध्यम से खुद की ऑनलाइन लोकेशन को बार बार बाउंस करवाते हैं, ताकि इनकी सही लोकेशन को ट्रेस नहीं किया जा सके। पुलिस ने बदमाशों के पास से एक हाईटेक मॉडिफाइड कंप्यूटर, एक लैपटॉप, तीन आईफोन, कई महंगे स्मार्टफोन, जियो फाइबर राउटर, दो हेडफोन, दो एयरबड और सात क्रेडिट और डेबिट कार्ड बरामद किए हैं। पुलिस ने सभी आरोपियों को विद्याधर नगर में दबिश देकर दबोचा है।
राजस्थान के पर्वतीय पर्यटक स्थल माउंट आबू में गुरुवार को न्यूनतम तापमान जमाव बिंदु से नीचे रहा और पारा शून्य से तीन डिग्री सेल्सियस नीचे पहुंच गया है।
इसके कारण कई इलाकों में बर्फ की पतली चादर नजर आई। मौसम विभाग के मुताबिक प्रदेश में अगले कुछ दिनों तक ठंड बढ़ने की और भी ज्यादा संभावना है। शीतलहर के चलते तापमान में गिरावट के साथ बर्फ जमने के आसार है। मौसम विशेषज्ञों के अनुसार मकर संक्रांति तक प्रदेश में तेज सर्दी रहेगी। इसका कारण वेस्टर्न डिस्टर्बेंस का असर खत्म होना है। उत्तर भारत से आ रही सर्द हवा के कारण तापमान में गिरावट आई है। ऐसे में संभावना है कि राजस्थान में सर्दी का असर अभी कम नहीं होगा। अगले एक दो दिन में न्यूनतम तापमान में और भी गिरावट हो सकती है। राजधानी जयपुर में पिछले एक सप्ताह से जारी घने कोहरे से आज काफी राहत मिली है।
सुबह सुबह धूप खिल जाने से जयपुर वासियों को ठंड से काफी राहत मिली।
राजस्थान में 14 जनवरी को मकर संक्रांति पर सुबह और शाम दो दो घंटे पतंगबाजी पर रोक लगी रहेगी।
राज्य सरकार के गृह विभाग ने इस संबंध में सभी कलेक्टरों को निर्देश दिए हैं। कलेक्टरों से कहा गया कि सुबह छह से आठ और शाम को पांच से सात बजे तक पतंगबाजी पर रोक सुनिश्चित की जाए। इस दौरान आसमान में पक्षियों की अधिक संख्या में उड़ने के कारण ये फैसला किया गया है। इसके साथ ही सरकार ने निर्देश दिया कि पतंगबाजी में चाइनीज मांझे, प्लास्टिक, सिंथेटिक मांझे और जहरीले मेटल से बने मांझे के उपयोग पर भी पूरी तरह से रोक रहेगी। इसके लिए भारतीय दंड संहिता की धारा 144 के प्रावधानों के तहत पतंगबाजी पर रोक लगाने के साथ ही चाइनीज प्लास्टिक व सिंथेटिक मांझे को बनाने, बेचने और भंडारण करने पर भी पूरी तरह से रोक लगाई गई है।
राजस्थान में भजनलाल सरकार ने बुधवार को बड़ा प्रशासनिक फेरबदल करते हुए 40 आईएएस अधिकारियों के तबादले किए। सरकार ने पिछले दिनों ही करीब ढाई दर्जन जिलों के कलेक्टर, एडीएम और एसडीएम बदल दिए थे।
कार्मिक विभाग द्वारा जारी नई सूची में सीएम शर्मा के प्रमुख सचिव टी रविकांत को प्रमुख शासन सचिव नगरीय व आवासन विभाग और प्रमुख शासन सचिव स्वायत्त शासन विभाग की भी जिम्मेदारी सौंपी गई है। इसी प्रकार मुख्य सचिव सुधांश पंत को मुख्य आवासीय आयुक्त नई दिल्ली और प्रशासक राजफेड जयपुर की भी जिम्मेदारी दी गई है। सरकार ने जोधपुर डेवलपमेंट अथॉरिटी में उत्साह चौधरी को आयुक्त नियुक्त किया है। जयपुर विकास प्राधिकरण में मंजू राजपाल को कमिश्नर लगाया गया है। वहीं अजमेर संभागीय आयुक्त के पद पर महेश शर्मा को लगाया गया है। चुनाव आयोग की ओर से एपीओ किए गए पुखराज सेन को आयुक्त कॉलेज शिक्षा विभाग लगाया गया है।
तमाम खबरों को देखने के लिए बने रहिए हमारे साथ Yugcharan पर। तब तक के लिए नमस्कार।